Hello engineers, welcome to our new video. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे different types of concrete grade. आपने सुना ही होगा M ten, M M fifteen, M twenty, twenty five grade of concrete. तो एक्चुअल में ये होता क्या है, आज की इस वीडियो में हम डिटेल समझेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करेंगे हम what is grade of concrete. Grade of concrete is defined as a minimum strength of the concrete must possess after 28 days of construction with proper quality control. जो भी आपकी concrete की स्ट्रेंथ होती है 28 डेज़ के बाद, 28 डेज़ क्यूरिंग होने के बाद जो स्ट्रेंथ मिलती है उस हिसाब से हम उसको डिसाइड करते हैं कौन सा ग्रेड है। सपोज़ कीजिए आपने एम ट्वेंटी का डिज़ाइन किया है तो 28 डेज़ के बाद आप अपने एक क्यूब कास्ट किया, आप उन्हें क्यूब को क्यूरिंग किया 28 डेज़ के लिए, और 28 डेज़ के बाद उसकी स्ट्रेंथ जो है 20 न्यूटन पर एम एम से स्क्वायर या उससे ज़्यादा आ गई तो वो आपका एम ट्वेंटी ग्रेड होगा। M stands for mix, twenty stands for compressive strength of concrete after twenty eight days of curing. और ऐसे भी दूसरे ग्रेड्स हैं जैसे कि M fifteen, M twenty five, M thirty, वो रिप्रेजेंट करता है compressive strength of concrete after twenty eight days of curing. जैसे कि सपोज कीजिए आपने एम फिफ्टीन का डिज़ाइन किया है, मिक्स डिज़ाइन किया है, तो आपकी स्ट्रेंथ जो है एम फिफ्टीन या उससे ज़्यादा होनी चाहिए newton per M square twenty eight days curing के बाद।
ग्रेड बेसिकली तीन टाइप से होते हैं। फर्स्ट जो है अपना <clears throat> नॉर्मल ग्रेड, सेकंड जो है स्टैंडर्ड ग्रेड ऑफ concrete और थर्ड में जो high strength grade of concrete. Normal में आता है अपना एम फाइव से एम ट्वेंटी तक। स्टैंडर्ड ग्रेड ऑफ concrete जो है एम ट्वेंटी फाइव से लेकर एम फोर्टी फाइव तक होता है और हाई स्ट्रेंथ ग्रेड concrete जो है एम फिफ्टी से लेकर एम सेवेंटी तक होता है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे ग्रेड और उसकी मिक्स की। जैसे कि आप देख सकते हैं एम ट्वेंटी का one is to one point five is to three है। अब ये वन जो है अपना, मान सपोज कीजिए आपने वन के जी ऑफ सीमेंट लिया है, one, one point five three, first जो वन जो है सीमेंट है, फिर सेकंड जो है सैंड है यानी कि फाइन एग्रीगेट, और थ्री जो है वो कोर्स एग्रीगेट का है। मान लीजिए अगर आपने वन के जी सीमेंट लिया है तो one point five fine aggregate और थ्री के जी कोर्स एग्रीगेट होगा आपका। फिर उसी की स्ट्रेंथ जो है एम ट्वेंटी की सब ट्वेंटी एट डेज़ के क्यूरिंग के बाद वो स्ट्रेंथ होनी चाहिए twenty newton per M M square या उससे ज़्यादा। सिमिलरली ऐसे ही हमारे standard grade of concrete M twenty five जो है one is to one is to two है, जिसकी स्ट्रेंथ होगी ट्वेंटी एट डेज़ के बाद twenty five newton per M M square. Similarly M thirty, thirty five, forty, forty five जो है मिक्स डिज़ाइन करना होगा आपको। सिमिलरली उसी के अकॉर्डिंग उसको आपकी स्ट्रेंथ मिलनी चाहिए एज पर द ग्रेड. ज़्यादातर होता है कि जैसे आप डिज़ाइन करते हैं, जैसे लीजिए आपने वन एम ट्वेंटी फाइव का डिज़ाइन किया है तो आपको strength twenty five newton per M M square आनी ही चाहिए, वरना आपका concrete फेल होगा, आपका स्ट्रक्चर फेल हो सकता है।
अगर आप कोड की मदद लेना चाहते हैं डिज़ाइन करने के लिए तो आपको code I S one zero two six two use करनी चाहिए। नेक्स्ट है हमारे हाई स्ट्रेंथ ग्रेड concrete जो स्टार्ट होता है M fifty M fifty five sixty M sixty five और एम सेवेंटी ये सब मिक्स डिज़ाइन के मिक्स डिज़ाइन अगर आप करना चाहते हैं तो आप I S one zero two six two का इस्तेमाल करें। आपको बहुत ही ईजीली मिक्स डिज़ाइन मिल जाएगा with proper proportion with proper weights hope करता हूँ आपको वीडियो समझ आ गया होगा। ऐसे भी इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आने वाले वीडियो में हम और भी इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.